मिलक थाना इलाके में एक ही परिवार के चार लोगों ने खाया जहर महिला और दो बच्चों सही तीन की मौत हो गई जबकि पती गंभीर मिलक CHC में भरती है उनकी हालक में सुधार है परिवार की आर्थिक स्थिती खराब थी पैसे के लेन-लेन से परिवार परिशान था पुलिस पुरे मामले की तप्तीश में जुड़ गई है मामला रामपूर के थाना मिलक इलाके के गाउं परमपट्टी का है यहां एक ही परिवार के चार लोगों ने जहर खा लिया महिला और दो मासूम बच्चों की मौत हो गई तीन की मौतों से परिजनों में कोहराम मचा हुआ है पुलिस के अनुसार आर्थिक तंगी और पारिवारिक कले की वजह से जहर खाया है एसपी शगुन गौतम और एसपी अरुन कुमार भी घटना स्थल पर पहुँच गए पुलिस ने तीनों के शव को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया है मृतक महिला के पती को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है पती से पुलिस पुछताश कर रही है पुलिस ने पुरे मामले में तफ्दीश शुरू कर दी है एसपी शगुन गौतम ने बताया कि अभी आर्थिक तंगी और घरेलु कले बताई जा रही है पहले बच्चों को जहर खिलाया गया फिर महिला और पती ने जहर खाया अभी मामले की तफ्दीश की जा रही है मुदमाबच करेंगे जैसे भी कंवेट दिलेंगे उसके बढ़ने पर्फम दिश्चे लग रहा है कि महिला ने बच्चों को जहर जिया उसके बाद इसको बच्चों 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 जहर की ती इसने भी खाया और जो बता रहा है कि कुछ फ़ानांशल प्रॉब्लम थी पैसे का लेंग देन था पारिवारी कले भी बाकी इंगर्सिगेश झाल बच्चों को थाहीं इस जाएला को